स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, परमाणु संलयन वह प्रतिक्रिया है जो सूर्य और अन्य तारों को चमकाती है। दो, इसमें बिजली के लिए हाइड्रोजन और अन्य प्रकाश तत्वों का संलयन शामिल है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। बता दें कि दिए गए दोनों कथन सही है, इसलिए विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, कोडाइकनाल सौर वेधशाला के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह उत्तरी भारत में स्थित है। दो, इसकी स्थापना 1899 में हुई थी। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। बता दें कि कोडाइकनाल वेधशाला दक्षिणी भारत में खूबसूरत पलानी पहाड़ियों की श्रृंखला में स्थित है, इसलिए कथन एक गलत है। अगला प्रश्न है, कैलिस्टो के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह मंगल के सबसे बड़े चंद्रमाओं में से एक है। दो, यह केवल जल की बर्फ से बना है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। बता दें कि कैलिस्टो बृहस्पति के सबसे बड़े चंद्रमाओं में से एक है, इसलिए कथन एक गलत है। यह मुख्य रूप से जल की बर्फ, चट्टानी सामग्री, सल्फर डाइऑक्साइड और कुछ कार्बनिक यौगिकों के मिश्रण से बना है, इसलिए कथन दो भी गलत है। अगला प्रश्न है, ग्रेट बैकयार्ड बर्ड काउंट के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह द्विवार्षिक कार्यक्रम है। दो, इसे साल उन्नीस में लॉन्च किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। बता दें कि ग्रेट बैकयार्ड बर्ड काउंट एक वार्षिक कार्यक्रम है, इसलिए कथन एक गलत है। अगला प्रश्न है, कैराकल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे काला कान के नाम से भी जाना जाता है। दो, इसका वैज्ञानिक नाम कैराकल कैराकल शमित्जी है। तीन, यह राजस्थान में नहीं पाया जाता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। बता दें कि कैराकल ज्यादातर राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, इसलिए कथन तीन गलत है। अगला प्रश्न है, ऑटिज्म के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक न्यूरोलॉजिकल स्थिति या तंत्रिका संबंधी विकार है। दो, हर साल दो मार्च को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है?
ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। बता दें कि हर साल 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया जाता है, इसलिए कथन दो गलत है। अगला प्रश्न है, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक सरकारी संगठन है। दो, इसका संचालन श्रम एवं रोजगार मंत्रालय द्वारा किया जाता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, सेन्ना स्पेक्टेबिलिस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह अमेरिका के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों का मूल निवासी एक पर्णपाती पेड़ है। दो, इसे आईयूसीएन रेड लिस्ट के तहत न्यूनतम चिंता के रूप में वर्गीकृत किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। बता दें कि दिए गए दोनों कथन सही है, इसलिए विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, राजस्थान के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह 30 मार्च 1950 को अस्तित्व में आया। दो, यह भारत का आठवां सर्वाधिक आबादी वाला राज्य है। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। बता दें कि राजस्थान 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को अस्तित्व में आया, इसलिए कथन एक गलत है। अगला प्रश्न है, अफांसी निकेतन सीमाउंट के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह क्षेत्र भारतीय तट से लगभग 3000 किलोमीटर दूर स्थित है। दो, यह कोबाल्ट, निकल, मैग्नीज और तांबे के भंडार से समृद्ध है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, P S L V C fifty eight या एक्सपोसैट मिशन ने व्यवहारिक रूप से कक्षा में शून्य मलबा छोड़ा है। दो, P S L V C fifty eight mission एक जनवरी 2023 को पूरा हुआ था। उपरोक्त में से कौन सा या कौन सा कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसका गठन हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिशों के आधार पर किया गया था। दो, वर्ष उन्नीस सौ उनचास में इसका राष्ट्रीयकरण किया गया। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, भारतीय तटरक्षक बल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसकी स्थापना अगस्त 1978 में की गई थी। दो, इसका मुख्यालय कोलकाता में है।
उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। बता दें कि भारतीय तटरक्षक बल का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है, इसलिए कथन दो गलत है। अगला प्रश्न है, कच्चातीवू द्वीप के संदर्भ में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। एक, कच्चातीवू भारत और श्रीलंका के बीच पाक जलडमरू मध्य में स्थित एक निर्जन द्वीप है। दो, इस द्वीप का निर्माण चौदहवीं शताब्दी में ज्वालामुखी विस्फोट के परिणाम स्वरूप हुआ था। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, ओडिशा राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, 2011 में इसका नाम उड़ीसा से बदलकर ओडिशा कर दिया गया। दो, उत्कल गौरव मधुसूदन दास आधुनिक ओडिशा के निर्माता कहे जाते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता और खनन कार्य सहायता दिवस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, हर साल 4 अप्रैल को यह दिवस मनाया जाता है। दो, पहली बार इसे साल 2006 में मनाया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, पंडित माखनलाल चतुर्वेदी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, हिमकिरीटनी इनकी काव्यकृति है। दो, उन्नीस में इन्हें पद्म भूषण से अलंकृत किया गया। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। विश्व रंगमंच दिवस के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसकी शुरुआत अंतर्राष्ट्रीय रंगमंच संस्थान यानी आईटीआई द्वारा 1961 में की गई थी। दो, पहला विश्व रंगमंच दिवस 27 मार्च 1961 को मनाया गया। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। Dear व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।